नमस्कार दोस्तों, welcome to board And Learn. और Sri Lanka करने जा रहा है Burqa बैन। जी हाँ, यहाँ पे आप वियोन का आर्टिकल देखेंगे, Lanka cabinet approves proposal to ban face coverings in public places. Not exactly burqa, but जितने भी फेस कवरिंग्स है वो सबको बैन करेगा। देखिए, Sri Lanka की कैबिनेट ने कल यानी 27 अप्रैल को एक प्रपोजल पास किया जिसमें उन्होंने कहा है कि वो फेस कवरिंग को बैन करने जा रहे हैं, जिसमें ऑटोमेटिकली Burqa, नकाब और वेरियस जो फेस कवरिंग्स है वो सब आ जाती हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि मार्च में भी ये न्यूज आई थी कि Burqa बैन करने जा रहा है Sri Lanka, तो ये उसी सिलसिले में आगे का स्टेप है। मैं आपको बताऊंगा एक टाइमलाइन के थ्रू कि कब कब Sri Lanka में फेस कवरिंग्स को लेकर स्टेप्स उठाए गए। अगर मैं इसकी और डिटेल्स आपको बताऊं तो 27 अप्रैल को Sri Lanka की गवर्नमेंट ने एक फेस कवरिंग को लेकर प्रपोजल को पास किया था। इस प्रपोजल में ऑटोमेटिकली जितने भी Burqa हैं, निकाब है, वो आ जाते हैं। रीजन इसके पीछे श्रीलंकन गवर्नमेंट ने ये दिया कि नेशनल सिक्योरिटी की वजह से हम बुरके को या फिर जितने भी फेस कवरिंग है उनको बैन कर रहे हैं। अब आपके मन में सवाल ये आएगा क्या मास्क भी बैन आ जाएंगे, वो भी तो फेस कवरिंग होती है। तो देखिए, मास्क के लिए Sri Lanka की गवर्नमेंट ने कहा है कि वो इसे अलाउ कर रहे हैं फिलहाल कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन की वजह से। यहाँ पर आप देखेंगे Sri Lanka की कैबिनेट के स्पोक पर्सन है कहलिया रामबुकवेला, उन्होंने कहा कि the cabinet has decided to ban all forms of face coverings in public places. इन्होंने Burqa को स्पेशली मेंशन नहीं किया अपनी स्टेटमेंट में, और ना ही ये जो ओरिजिनल पेपर है उसमें मेंशन्ड है। उसमें सिर्फ सिंपली ये लिखा गया कि पब्लिक प्लेसेस में फेस कवरिंग को बैन किया जा रहा है। इसमें ऑटोमेटिकली जो Burqa है, नकाब है, वो इंक्लूड हो जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ एक सिंपल टाइमलाइन के थ्रू कि कब कब कौन कौन से स्टेप उठाए गए Burqa बैन करने के लिए Sri Lanka में। तो देखिए, आपको याद होगा अप्रैल 2019 में Sri Lanka में एक सुसाइड बॉम्ब अटैक हुआ था ईस्टर संडे के दिन, जिसमें 250 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी, जिसमें 11 इंडियन भी थे। उसके तुरंत बाद ही Sri Lanka गवर्नमेंट का एक फैसला आता है कि वो Sri Lanka में टेम्परेली बैन करेगी फेस कवरिंग्स को, इंक्लूडिंग Burqa एंड नकाब। अब इस फैसले के बाद हमने देखा कि Sri Lanka की गवर्नमेंट को काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा। आगे चलकर रिसेंटली मार्च 2021 यानी 2 साल बाद Sri Lanka की गवर्नमेंट ने एक पेपर साइन किया Burqa बैन करने के लिए और इस्लामिक स्कूल्स को शट करने के लिए। रीजन ये इसके पीछे दिया गया कि इस्लामिक स्कूल्स कट्टरपंथी यानी कि एक्सट्रीमिज्म को ज्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। इस फैसले के बाद Sri Lanka की गवर्नमेंट को इंटरनेशनल कम्युनिटी, स्पेशली जो मुस्लिम कंट्रीज हैं, उनसे क्रिटिसिज्म फेस करने को मिला, जिससे Sri Lanka की सरकार दबाव में आ गई और उन्होंने स्टेटमेंट दी वो किसी भी जल्दबाजी में नहीं है फेस कवरिंग को बैन करने के लिए। अब हम देख रहे हैं कि 2021 अप्रैल यानी इसी महीने में Sri Lanka की गवर्नमेंट ने एक प्रपोजल पास कर दिया है फेस कवरिंग को बैन करने के लिए। तो ये जो न्यूज है वो इसी चीज को लेकर है। Sri Lanka की कैबिनेट ने एक प्रपोजल को क्लियर किया है ताकि वो बैन कर सके तमाम तरह की फेस कवर्स को। अब ये जो प्रपोजल है Sri Lanka की पार्लियामेंट में जाएगा वोट के लिए, वहां पर इसे वोट किया जाएगा और अगर इसके फेवर में वोट पड़ते हैं तो ये एक एक्ट बन जाएगा और एक्ट बनने के बाद Sri Lanka में तमाम फेस कवरिंग्स को बैन कर दिया जाएगा, एक्सक्लूडिंग कोविड नाइन्टीन मास्क। अब सवाल यह आता है कि इससे अफेक्ट कौन होगा? तो देखिए Sri Lanka की अगर रिलीजियस डेमोग्राफी की बात की जाए तो 70% बुद्धिस्ट वहाँ पे मेजोरिटी में है। माइनॉरिटी की अगर बात की जाए तो हिंदू 12.6%, 9.7% मुस्लिम एंड क्रिश्चियन 7.6%। तो जनरली हम देखें तो जो फेस कवरिंग है वो मुस्लिम कम्युनिटी में ज़्यादा होता है, तो ये जो 10% मुस्लिम है Sri Lanka के, इन पर सबसे ज़्यादा इसका इफेक्ट होगा। और ये लाजमी है कि Sri Lanka को इसके पीछे क्रिटिसिज्म भी फेस करना पड़े। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मार्च महीने में पाकिस्तान के जो हाई कमिश्नर है Sri Lanka में, साद खट्टक, उन्होंने इस फैसले को डिविसिव स्टेप बताया था और ये कहा था कि जो मुस्लिम सेंटिमेंट्स है इससे हर्ट होते हैं। और वहीं Sri Lanka कंट्री को लेकर यह कहा गया था Sri Lanka में जो फंडामेंटल Human rights है माइनॉरिटी के, वो भी इससे हर्ट होते हैं। इसके अलावा जो मालदीवियन डिप्लोमेट है अहमद शहीद, उन्होंने इसे इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ बताया है और उन्होंने बताया कि रिलीजियस बिलीफ और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को सप्रेस करता है। तो देखिए Sri Lanka को इसके पीछे काफी क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ रहा है, लेकिन जिस तरीके से Sri Lanka की गवर्नमेंट का यहाँ पे नेचर नजर आ रहा है वो लगता नहीं है कि अपने फैसले से हटेंगे। अगर Sri Lanka एज ए कंट्री की बात की जाए तो वो इन्हीं कारणों के चलते काफी ज्यादा आजकल न्यूज में रहा है। अभी आपने रिसेंटली सुना होगा कि यूएन Human rights council ने एक रेजोल्यूशन पास किया Sri Lanka पर। तमिल जो जेनोसाइड हुआ था कुछ दशक पहले, उसको लेकर Sri Lanka की सरकार ने यह कहा था कि ये एक नॉर्मल चीज थी, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो उसके चलते यूएन Human rights council ने एक रेजोल्यूशन पास किया Sri Lanka पर। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर डिटेल में एक video बनाऊं टाइमलाइन के थ्रू, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके अलावा आपको एक बात और याद होगी, जो मुस्लिम कम्युनिटी है Sri Lanka में, उसका डिस्क्रिमिनेटरी तरीके से क्रिमेशन किया जा रहा था Sri Lanka में, जिसको लेकर इंटरनेशनल कम्युनिटी से उसे काफी दबाव झेलने को मिला। और ये बात Human rights council तक भी पहुंची, जिसके दबाव में Sri Lanka की सरकार को अपनी ये जो एक्टिविटी थी इसको बंद करना पड़ा। तो ये जो रिसेंटली Sri Lanka की गवर्नमेंट ने स्टेप्स उठाए अपनी रिलीजियस माइनॉरिटी को लेकर, ये Sri Lanka की गवर्नमेंट का जो डिस्क्रिमिनेटरी नेचर है अपनी रिलीजियस माइनॉरिटी को लेकर वो प्रेजेंट करता है। आप मुझे अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं Sri Lanka के इस फैसले को लेकर कि आप Burqa बैन को सपोर्ट करते हैं या सपोर्ट नहीं करते हैं। इसके अलावा अगर आपको ऐसी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो board And Learn चैनल को Subscribe कीजिए। अगर video आपको पसंद आई है video को Like कीजिए, Share कीजिए और अपने थॉट्स को Comment कीजिए। Thank you for watching, will meet you in the next one. जय हिंद।